प्रियंगा की बेहन ने तड़वाया मुनवर का रिष्टा मनारा के साथ बड़ी मुनवर की नस्दी किया तो गर्ल्फिन ने डिलीट किया अंस्टाग्राम अकाउंट पहले शेयर किया क्रिप्टिक पोस्ट फिर सोशल मीडिया से बनाली दूरी जी हाँ बिग बॉस सत्रा में जितने रिष्टे बन नहीं रहे उससे जाथ रिष्टे तूटने की कगार पर है अब देखिये ना पहले अंकिता लोखंडे और विकी जैन की लडाईया देख लोग परिशान थे और अब शो की कंटेस्टेंट और स्टान अप कोमेडियान मुनवर फारूकी की ब्रेक अप की खबरों ने जोर पकड़ दिया है एक तरफ मुनवर की नजदी किया शो की कंटेस्टेंट मरारा चोपड़ा से बढ़ रही है तो दूसरे तरह बहार उनकी गर्फिंट उनसे नाराज नज़रा रही है दरसल नाजल ने क्रिप्टिक पोस्ट कर अपने इंस्टागाम अकाउंट को डिलीट कर दिया है इंस्टाग्राम पर सर्च करने पर उनकी प्रोफाइल शो नहीं हो रही है नाजल ने इससे पहले अपने इंस्टागाम स्टोरी पर एक नोट लिखा था जिसमें उन्होंने बताया था कि जो भी चीज ऑनलाइन जैसे दिखती है वैसी नहीं होती कोई भी अपने आपको जैसे दिखाता है जरूरी नहीं वो वैसा ही हो सच आपके होश उड़ा सकता है इसलिए ही कहा जाता है कि कभी अपने आइडल से ना मिले किसी भी ऑनलाइन देके चीजे से बेवकूफ ना बने इस पोस्ट के बाद फान्स अंदाजा लगाने लगे थे कि शायद नाजल को शो में मुनवर और मनारर की दोस्ती पसंद नहीं आ रही है और इसी वज़ा से वो मनवर से नाराज है वहीं आप उन्होंने अपना अकाउंट ही डिलीट कर दिया है इसके बाद तो फान्स और भी जादो परिशान हो गए है अंदाजा लगाया जा रहा है कि नाजल किसी बात को तो लेकर काफी परिशान है बताते कि अभी हाल ही में सोशल मेडिया इंफ्लूएंसर आईशा खान ने भी मुनवर पर आरोप लगाय हुए कहा था कि वो एक टाइम पर दो लड़कियों को डेट कर रहे थे बाहर मुनवर को लेकर काफी बाते हो रही है अब नाजल आखर किस बात से परिशान है ये तो उनके बयान सामने आने के बाद ही पता चोलेगा वही कुछ समय पहले नाशनल टीवी पर इस बात का खुलासा हुआ था कि मुनवर फारुकी का एक बेटा भी है कॉमेडियन के बेटे ने पापको शो में वीडियो कॉल किया था इस दोरान मुनवर काफी मोश्रल भी हो गए थे बताते कि मुनवर फारुकी और नाशनल साल 2021 दिसमबर से एक दूसरी को डेट कर रहे है शुरुआत में उन्होंने रिलेशन को प्राइविट ही रखा था इतना ही नहीं मुनवर ने रियालिटी शो लॉक अप में अपने रिलेशनशिप को लेकर किसी भी तरह का खुलासा नहीं किया था वही शो में अंजली अरोडा के साथ उनकी नजदी के अब बढ़ने लगी थी इसके बाद कयास लगाए जाने लगे कि ये दोनों शो के बाद भी साथ रहेंगे शो खतम होने के बाद उन्होंने नाजल के साथ अपने रिश्टे का खुलासा करते हुए अंजली और अपने रिश्टे का खंडन किया था करते हुए जाने बाद ये शो धिया करते हुए भी साथ रहेंगे